सुप्रभात प्रिय विद्यार्थीगण, मैं हिंदी अध्यापक जंगीर सिंह आज कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों को कविता नंबर तीन भाग ख बात सीधी थी पर करवाने जा रहा हूँ, पढ़ाने जा रहा हूँ और इस कविता के कवि कुंवर नारायण जी हैं। तो प्रिय विद्यार्थीगण देखिए इसका पद नंबर एक। बात सीधी थी पर एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। देखिए प्रिय विद्यार्थीगण, इस कविता में कवि कुंवर नारायण जी बताते हैं कि वो अपनी जो बात है सीधे शब्दों में, सरल शब्दों में व्यक्त करना चाहते थे अपना जो कथ्य है, लेकिन बात सीधी थी कि बात तो बिल्कुल सरल थी, कहने योग्य जो उसका विषय था, लेकिन एक बार वो क्या है, भाषा के चक्कर में फंस जाते हैं, अर्थात अपनी भाषा को चमत्कृत करने के चक्कर में फंस जाते हैं कि भाषा में अत्यंत अलंकारों का, शब्दावली का जटिल प्रयोग करते हैं, जिससे उसका जो कथ्य था, विषय था कहने योग्य, वो सरल न रह करके भाषा के चक्कर में जटिल हो गया, पेचीदा बन गया, टेढ़ी तरह से उसकी जो बात है वो फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, फिर कवि ने देखा कि उसकी बात क्या है, वो क्या है, आपे से बाहर हो गई, अर्थात जो उसका कहने योग्य विषय है वो कह नहीं पा रहा है। ऐसा जानकर उन्होंने क्या किया, फिर भाषा में फेर बदल करना चाहा, कहने का मतलब उसमें परिवर्तन चाहा, और इस हिसाब से उसने भाषा को तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिराया, कहने का मतलब उसमें बहुत सारा परिवर्तन किया, और ये पाने के लिए किया तो बात बन जाए, सहज शब्दों में, वो सरल शब्दों में वो अपनी बात को कह पाए या फिर भाषा से बाहर ही आ जाए। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ क्या हुआ, बात और भी पेचीदा होती गई, लेकिन वो भाषा में फंस कर के बात क्या है और जटिल बनती गई, जो कहने योग्य विषय था वो क्या है, समझ से बाहर होता चला गया, और इस तरह से उस जटिल या पेचीदा भाषा ने अपना प्रभाव जमाए रखा और कहने योग्य जो विषय था कवि नहीं कह पाया। तो प्रिय विद्यार्थीगण देखिए, इस कविता के अंदर ये जो काव्यांश है, हमारा पहला पद है, इसके अंदर क्या है, अनुप्रास अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है इसमें, और इसमें उल्टा पलटा में क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी है, इसमें मुक्तक छंद है, और लक्षणा शब्द शक्ति है इसके अंदर। और भाषा सहज, सरल और प्रवाहमयी है, तत्सम तद्भव शब्दावली है। तो प्रिय विद्यार्थिगण, इस तरह से इसका काव्य सौंदर्य बन जाता है। तो अब चलते हैं हम पद नंबर दो पर। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस कर्तव्य पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। इन पंक्तियों में, इस काव्यांश में कवि कुंवर नारायण जी कहते हैं कि मैंने जो बात थी, अपनी जो विषय था, उसको समझे बिना, धैर्यपूर्वक उसको समझे बिना, मैं सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना, उस बात को धैर्य से समझे बिना क्या है, उसको पेंच की भांति खोलने की बजाय उसको कसता ही चला जा रहा था। कहने का मतलब भाषा को सरल बनाने की बजाय क्या है, उसको और जटिल बनाता जा रहा था, क्योंकि इस कर्तव्य पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी, क्योंकि बात को जो जो मैं अत्यंत जटिल बना रहा था अपने विषय को, कथ्य को, भाव को, ऐसा करने पर मुझे क्या है, इस कर्तव्य पर, इस कार्य पर मुझे क्या है, तमाशबीनों की शाबाशी, प्रशंसा और वाह वाह, शाबाशी और वाह वाह की ध्वनि है जो सुनाई दे रही थी। कहने का मतलब जो मूर्ख थे, या ये कहिए जो मेरे शत्रु थे, मित्र रूप में जो मेरे शत्रु थे, वो मेरे इस कर्तव्य पर या मूर्खतापूर्ण इस कर्तव्य पर मेरी प्रशंसा और वाह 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 वाही कर रहे थे। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था, और अंत में वही हुआ जिसका मुझे भय बना हुआ था कि जोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई, कि मैंने भाषा के साथ ज़बरदस्ती की, उसको और जटिल बनाता गया, भाषा को अत्यंत चमत्कृत बनाता गया तत्सम शब्दावली से, अनेक प्रकार के अलंकारों, छंद इत्यादि से, लेकिन जो ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई। कहने का मतलब क्या है कि जिस प्रकार से पेंच के साथ यदि ज़बरदस्ती की जाती है, पेंच को यदि ज़बरदस्ती पूर्वक क्या है उसको घुमाया जाता है, तो उसकी चूड़ी मर जाती है और उसका जो प्रभाव है ख़त्म हो जाता है और वह भाषा में बेकार होने लगी। उसी प्रकार जो मेरी बात है ना, वो भी प्रभावहीन होकर के भाषा भाषा में निरर्थ निरर्थक ही क्या है घूमने लगी, बेकार में घूमने लगी, जिसका कोई अर्थ ही नहीं निकल पाया। तो प्रिय विद्यार्थीगण, इस काव्यांश के अंदर देखिए, इसमें भी अनुप्रास अलंकार है और इसके अंदर क्या है, मुक्तक छंद है, तत्सम तद्भव शब्दावली है, भाषा सहज सरल और प्रवाहमयी है।
और प्रिय विद्यार्थीगण, इसमें क्या है, भाषा का चमत्कृत रूप दिखलाया गया है। और अब चलते हैं पद नंबर हमारे तीन पर। प्रिय विद्यार्थीगण, देखिए पद नंबर तीन। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोंक दिया, ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझसे पसीना पहुँचते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? तो प्रिय विद्यार्थीगण, देखिए इसका जो सरलार्थ बनता है, जो इसकी व्याख्या बनती है पद की, हार कर मैंने उसे कील की तरह, कवि कहता है कि उसने बात को वहीं छोड़ दिया, अर्थात जो जटिल बन गया था उसका विषय, उसको उसी रूप में, उसी अवस्था में उसको छोड़ दिया कि हार कर मैंने कील की तरह, कि जिस प्रकार क्या है कील को ठोंक दिया जाता है, उसी तरह ऊपर से तो ठीक ठाक नज़र आता है, जो पेंच है कस दिया जाता है, कील को ठोंक दिया जाता है चूड़ी मरने के बाद, ऊपर से तो वो भली भांति ठीक नज़र आता है, लेकिन अंदर न तो उसमें कसाव होता है और न ताकत। ठीक उसी प्रकार जो मेरा कथ्य, जो मेरा विषय था, वो भाषा की पेचीदगी में पेचीदगी में या फिर उसकी भाषा की जो जो उसका जटिल रूप था, पेचीदा रूप था जो भाषा का, उसमें फंस कर वो निरर्थक ही भाषा के अंदर क्या है घूमने लग गई जो मेरी बात थी, जो मेरा विषय था। तो प्रिय विद्यार्थीगण, उसी प्रकार कहते हैं कि उसमें कोई प्रभाव नहीं रहा था, जो मेरी बात थी वो प्रभावहीन हो गई थी। फिर उस बात ने जो प्रभावहीन हो गई थी, उस बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, उस बात ने जो प्रभावहीन हो गई, जो निरर्थक हो गई थी, फिर उस शरारती बच्चे की तरह खेलते हुए उसने मुझसे पूछा, मुझसे क्या है पसीना पहुँचते देखकर पूछा। कहने का मतलब जब मैं क्या है अत्यंत व्याकुल हो जाता हूँ, बेचैन हो जाता हूँ या फिर बड़ा परेशान नज़र आता हूँ, तो इस अवस्था में क्या है मानो वो बात मुझसे कहती है, मुझे पसीना पहुँच देखते हुए कहती है, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? कहती है कि आपने क्या कभी क्या है भाषा को सहूलियत से का मतलब है कि सरलता से, आसानी से कभी क्या बरतना नहीं सीखा। कहने का मतलब फिर आप क्या कवि होने का दावा क्यों करते हो? क्योंकि आप भाषा को क्या है या अपने कथ्य को या अपने विषय को ठीक तरह से प्रस्तुत नहीं कर सकते हो, अभिव्यक्त नहीं कर सकते हो, इसलिए आप क्या है कवि कहलाने के अधिकारी भी नहीं हो। और अपना जो कथ्य है इस तरह से कवि क्या है समझा नहीं पाता, अभिव्यक्त नहीं कर पाता, और वो क्या है भाषा के चक्कर में इसी तरह से उलझता ही चला जाता है। तो प्रिय विद्यार्थीगण, देखिए इस कवि काव्यांश के अंदर या काव्य पंक्तियों के अंदर क्या है अनुप्रास अलंकार है, और इसमें मानवीकरण अलंकार भी है कि बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, बात यहाँ मानव का आरोप या मानव की क्रियाओं का आरोप है बात के ऊपर, तो यहाँ मानवीकरण अलंकार हो गया। और इसके अंदर क्या है, सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा, प्रश्नवाचक चिन्ह है तो प्रश्नालंकार हो गया। तो इसमें पूरे काव्यांश में क्या है, ये इस काव्य के काव्य पंक्तियों में क्या है, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा और ये मानवीकरण अलंकार हो जाएगा, प्रश्नालंकार हो जाएगा, मुक्तक छंद हो जाएगा और लक्षणा शब्द शक्ति हो जाएगी, तत्सम तद्भव शब्दावली हो जाएगी, भाषा सहज सरल और प्रवाहमयी हो जाएगी। तो प्रिय विद्यार्थीगण, आशा करता हूँ कि आपको ये अच्छी तरह समझ आई होगी और फिर उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को बार-बार देखें और अपनी कॉपी को अच्छी तरह से प्रिपेयर करें। धन्यवाद।